हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा बर्नमाउथ वर्सेस मैनचेस्टर सिटी के बीच। मैच का वेन्यू होगा बर्नमाउथ एंड किक ऑफ होगा रात में 11 पीएम पे। तो मैनचेस्टर सिटी के बारे में आप जानते होंगे, प्रीमियर लीग का टॉप क्लब माना जाता है। अभी ये टाइटल रेस में चल रहे हैं, टो टू टो इनकी फाइट चल रही है आर्सेनल के साथ। बट थोड़ा सा डिसएडवांटेज इनके पास ये है कि एक मैच इन्होंने ज़्यादा खेल लिया आर्सेनल से और इनके दो पॉइंट्स कम है एज कंपेयर टू आर्सेनल। तो सिटी के लिए यहाँ से जितने भी मैचेस हैं सभी इंपॉर्टेंट होंगे। अगर वो अपने लास्ट मैच जैसे नॉटिंघम फॉरेस्ट के अगेंस्ट उन्होंने एक सिर्फ ड्रॉ खेला, ऐसी ही छोटी टीम्स के अगेंस्ट ड्रॉ खेलते जाएंगे या हारेंगे, मैच नहीं जीतेंगे, तो इनके लिए काफ़ी मुश्किल हो सकता है। तो आज बर्नमाउथ वाला या आगे आने वाले भी जितने भी मैचेस हैं सभी इनके लिए बहुत बहुत एक तरीके से मस्ट विन है। साथ ही इनको ये भी प्ले करना होगा कि कुछ मैचेस में आर्सेनल पॉइंट्स ड्रॉप करे। फिलहाल 24 में अपने 16 मैच जीते हैं, चार ड्रॉ चार लॉस हैं। सबसे ज़्यादा लीग में 60 गोल स्कोर किए, 24 कंसीड किए और 52 इनके पॉइंट है। वहीं बर्नमाउथ अभी सेवनटीन्थ पोजीशन में है, तेईस में अपने पाँच मैच जीते हैं, छः ड्रॉ बारह लॉस है, इक्कीस गोल स्कोर किए, चौवालीस कंसीड किए और 21 इनके पॉइंट है। बर्नमाउथ एक तरीके से रिलीगेशन जोन के आसपास है और अभी भी चांस है कि बर्नमाउथ अगर खराब खेलती है रिलीगेट हो सकती है। बाकी आप जान होंगे इस मैच में सिटी एक क्लियर क्लियर फेवरेट टीम होने वाली है, बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है City as compare to Bournemouth. तो स्मॉल लीग में जो है हम सिटी को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। अब मैं आपको दोनों टीम का लास्ट रिजल्ट दिखाता हूं। तो सिटी ने एक फ्रस्ट्रेटिंग वन वन ड्रॉ खेला अपने लास्ट प्रीमियर लीग मैच में नॉटिंघम फॉरेस्ट से। ये मैच तो सिटी को जीतना था लेकिन वो उन्होंने ड्रॉ करा बैठे। बर्नार्डो सिल्वा का इसमें गोल आया था, जैक ग्रिलिश का असिस्ट था। वहीं बर्नमाउथ ने अपने लास्ट मैच में एक वन नील नैरो मार्जिन से वुल्व्स को हराया, टावर्नियर का गोल था और डोमिनिक सोलंकी का असिस्ट था। अब इन दोनों क्लब्स के बीच इस सीजन ऑलरेडी एक मैच हो चुका है जो कि सिटी ने अपने घर में फोर नील से बर्नमाउथ को हरा दिया था। आज भी कुछ ऐसी देखने को मिल सकता है, टू नील थ्री नील टाइप की स्कोर लाइन। इस मैच में डिब्राइना, फोडन, गुंडगॉन तीनों ने एक एक गोल मारते, एक ओन गोल था, जबकि हालैंड, डिब्राइना और फोडन का एक एक असिस्ट था। बाकी मैंने आपको बता दिया इस मैच में सिटी फेवरेट टीम है, तो स्मॉल लीग में हम इनको ही बैक करने वाले हैं। तो सबसे मेन चीज, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन है, टॉप पिन comment में ज्वाइन कर लीजिए। तो अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले बात सिटी की करते हैं, फेवरेट हैं। अभी मैं इनके मैक्सिमम यानी कि मैं सेवन प्लेयर सिटी के पिक करूंगा। तो सिटी के लिए लपोर्ट और स्टोन्स इस मैच में बाहर हैं, इनकी प्रोबेबल इलेवन देखते हैं। एडरसन मोरास इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे Kyle Walker, Akanji, Dias and Nathan Ake. अब वैसे ऑन पेपर ये बैक फोर है, लेकिन पेप गार्डियोला आप जानते हैं बहुत ही फॉर्मेशन में चेंजेस करते रहते हैं मिनट्स बाय मिनट। कभी ये बैक थ्री हो जाते हैं, कभी ये सिर्फ बैक टू रह जाते हैं, एकी और जो वॉकर है बहुत ज़्यादा आगे बहुत ज़्यादा वाइड चले जाते हैं। तो ऐसे में फिलहाल मैं अज्यूम करो ये बैक लाइन है। अभी इस मैच में अगर किसी एक टीम का क्लीन शीट का चांस है वो मैनचेस्टर सिटी है, but on the other hand इस मैच में सिटी तीन से चार गोल भी स्कोर कर सकती है। तो मैं अभी के लिए कोई तीन डिफेंडर पिक कर रहा हूँ, लेकिन आप चाहे तो सिर्फ दो डिफेंडर पिक करके दो दो एक्स्ट्रा अटैकिंग प्लेयर यानी कि पांच अटैकिंग प्लेयर के साथ जा सकते हैं। फिलहाल अगर ये बैकलाइन खेली, अभी मेरी टॉप थ्री चॉइस रहेंगे Ake, Akanji and Kyle Walker. Although Ake और अकेंजी मेरे अकॉर्डिंग दोनों मस्ट पिक हैं, दोनों हेडर में बहुत सॉलिड हैं, दोनों डिफेंसिव अच्छे हैं, लेकिन वॉकर के प्लेस में आप डियास को भी पिक कर सकते हैं। मैं वॉकर को इसलिए पिक कर रहा हूँ बिकॉज लास्ट दो मैचेस जो मैं देख रहा था, एक नॉटिंघम फॉरेस्ट वाला, एक अभी मिडवीक में इन्होंने यूसीएल खेला था आरबी लेप्जिग से, उन दोनों मैचेस में आप वॉकर की एवरेज पोजीशनिंग देखना ना, वो बहुत ज़्यादा एडवांस है। कहने को एज अ फुल बैक है, लेकिन ये एज अ विंगर की तरह ही खेले हैं, तो आई थिंक डियास के कंपैरिजन में वॉकर वहां से ज़्यादा चांस उनका बढ़ता है गोल असिस्ट पॉइंट देने का। वैसे डिफेंसिवली डियास और इनमें बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है, तो आपको लगता है वॉकर ज़्यादा अच्छा अटैकिंग आउटपुट नहीं दे पाएंगे, आप इनके प्लेस में डियास ले सकते हैं। लेकिन अभी मैं एकी, अकेंजी और वॉकर इन तीन डिफेंडर को पिक करके चल रहा हूँ। अब मिडफील्ड में केविन डिब्राइना, इसके अलावा फॉरवर्ड में मारेज और हालैंड, आई थिंक ये तीनों हंड्रेड परसेंट आपकी टीम में रहने चाहिए। बताने की जरूरत है नहीं, मैं हर वीडियो में बताता हूँ। हालैंड गोल मशीन है, ऑल्दो फेब्रवरी हालैंड का ज़्यादा अच्छा नहीं जा रहा, सिर्फ एक गोल मारा है जो कि थोड़ा सा सरप्राइजिंग है, बट आई थिंक ये ड्यू है, दिन होगा हालैंड हैट्रिक भी मार सकते हैं, तो कैप्टनसी अभी भी हम इनको देंगे, सेफेस्ट ऑप्शन यही है। बाकी मारेज बहुत अच्छी गोल स्कोरिंग फॉर्म में है और डिब्राइना भी रेगुलर गोल असिस्ट कर रहे हैं, तो आप इन दोनों में किसी को भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं। अब ये वाला थोड़ा ट्रिकी कॉल है, रॉड्री, ग्रिलिश और बर्नार्डो सिल्वा वाला, तीनों अच्छे प्लेयर है। इन तीन में अगर आप पीछे से तीन डिफेंडर ले आ रहे हैं, आगे से आप डिब्राइना, मारेज, हालैंड पिक कर रहे हैं, तो किसी एक को पिक कर पाएंगे। तो फिलहाल अभी मैंने बर्नार्डो सिल्वा को इग्नोर किया, ऑल्दो लास्ट मैच में एक गोल मारा, लेकिन जनरली उतने गोल्स नहीं मार रहे, थोड़ा डीप ही खेल रहे हैं। अब रॉड्री या ग्रिलिश में आप किसी एक के साथ जा सकते हैं। अगर आप दो ही डिफेंडर ले आ रहे हैं पीछे से, तब तो आप रॉड्री ग्रिलिश दोनों को पिक कर सकते हैं, लेकिन अगर आप तीन डिफेंडर ले आ रहे हैं तो यहाँ पे मैं आपके अकॉर्डिंग कॉल छोड़ रहा हूँ। ज़्यादा सेफ रिलायबल रॉड्री रहेंगे, फुल 90 मिनट खेलते हैं, बिना गोल असिस्ट के गारंटीड 25 30 35 पॉइंट देते हैं और बीच बीच में ओकेजनली बॉक्स टू बॉक्स आके या हेडर में गोल भी लगा देते हैं। लेकिन आज जो सामने डिफेंस है वो बमौत का है जो ज़्यादा सॉलिड नहीं है, और ग्रिलिश इनकी रिसेंट फॉर्म भी बहुत अच्छी है, ग्रिलिश रॉड्री से थोड़ा और ज़्यादा एडवांस रोल में खेलेंगे लेफ्ट साइड में, तो आई थिंक ग्रिलिश भी गोल असिस्ट कर सकते हैं। इस वजह से यहाँ पे थोड़ा ट्रिकी कॉल बन जाता है, फिर भी सेफ रॉड्री रहेंगे, हल्के से रिस्क टेकर आप यहाँ पे ग्रिलिश के साथ जा सकते हैं। तो ये वाला कॉल मैंने आप पे छोड़ा है। फिलहाल ये मैनचेस्टर सिटी की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी हालैंड लेंगे और ये मैंने सिटी के सीएन के स्टेट लिखे हैं प्रीमियर लीग के। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं बमौत की, तो नेटो इनके गोलकीपर हैं, आई थिंक ये ज़्यादा टेस्ट होंगे तो मैं गोलकीपर तो नेटो को ही पिक कर रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर हैं, स्मिथ, स्टीफन, सेनेसी और जमूरा। फिलहाल मैं इनका कोई भी डिफेंडर नहीं ले गया हूँ, कोई बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं है, बट स्टिल किसी के साथ जाना है। सेनेसी ने लास्ट कुछ मैचेस से डिफेंसिवली अच्छा किया है और जमूरा भी डिफेंसिव अटैकिंग वाइज अच्छे हैं, तो मे भी आप इन दोनों में किसी के साथ जा सकते हैं। बट फिलहाल मैंने सारे डिफेंडर स्किप किए हैं और इन केस अगर इनको मैनचेस्टर सिटी थ्रेश कर देती है, चार से पाँच गोल मार देती है, तो ऐसा हो सकता है कुछ कुछ डिफेंडर इनके नेगेटिव में भी पॉइंट दे दे। तो फिलहाल डिफेंडर्स जो है मैंने सारे स्किप किए हैं।
अब मैं मिडफील्ड में फिलिप बिलिंग को श्योरली रिकमेंड करूंगा। ये ऑल्दो जब प्रीवियस मैनेजर था उसके अंडर में बहुत गोल्स भी मारा था ये बंदा, तभी ये जॉइंट टॉप स्कोरर टीम का चार गोल एक असिस्ट। लेकिन जब से इनके न्यू मैनेजर आए गैरी ओनील इनके मैनेजर बने, तब से उतने गोल्स नहीं आए बिलिंग के, थोड़ा विड्रॉन रोल में खेलने हैं, बट स्टिल ये डिफेंसिव वर्क कर सकता है और ये कैपेबल है बॉक्स टू बॉक्स आके गोल असिस्ट करने में भी। तो मैं फिलहाल के लिए फिलिप बिलिंग को पिक कर रहा हूँ। इसके अलावा मिडफील्ड से मेरा दूसरा पिक रहेगा हमारी ट्रियोरे। ये इनकी न्यू साइनिंग है, ससोलो इटालियन क्लब से है, अच्छा प्लेयर है, डिफेंसिव वर्क भी करता है और बॉक्स टू बॉक्स आके गोल असिस्ट करने में भी कैपेबल है। और जब से बमौत में आए बंदा सारे कॉर्नर्स ले रहा है, most of the free kick भी ले रहा है, इस वजह से मैं हमारी ट्रियोरे को भी पिक करके चल रहा हूँ। आउटारा एंटनी दोनों पेसी प्लेयर हैं, दोनों काउंटर में हिट करने की कोशिश करेंगे सिटी को, लेकिन दोनों बिना गोल असिस्ट बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं देने वाले और मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है बमौत स्कोर नहीं कर पाएगी, सिटी क्लीन शीट रख लेगी, इस वजह से मैंने अभी के लिए दोनों को इग्नोर किया है। Same with Dominic Solanke, although इनके main number nine main goal scorer यही है और पेनाल्टी भी लेंगे, लेकिन अगर गोल असिस्ट नहीं आया ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे और मुझे लग रहा है बमौत स्कोर नहीं कर पाएगी। फिलहाल मैंने सोलंकी को पिक नहीं किया, इस वजह से मैं अभी के लिए जेफरसन लर्मा को पिक कर रहा हूँ अपना थर्ड प्लेयर, जो कि बहुत ज़्यादा टैकलिंग इंटरसेप्शन के पॉइंट हमें दे सकते हैं। ऑल्दो ये बहुत ज़्यादा कार्ड वगैरह भी खा लेते हैं, लेकिन अभी मैं अटैकिंग प्लेयर के साथ नहीं जा रहा हूँ, मैं एक डिफेंसिव मिडफील्डर लर्मा को पिक करके चल रहा हूँ। किसी को लग रहा है बमौत अपने घर में एक आध गोल निकाल लेगी, आप सोलंकी या आउटारा में किसी एक को पिक करके चल सकते हैं। तो ये बमौत की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी मोस्ट प्रॉब्लम इनकी डोमिनिक सोलंकी लेंगे अगर होती है तो, और ये मैंने बमौत के सीएन के स्टेट लिखे हैं प्रीमियर लीग के। अभी जो मेरी prediction है, मैं एक थ्री नील या एक three one Manchester City victory के साथ जा रहा हूँ। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने नेटो लिए हैं, मैंने तीन सिटी के डिफेंडर लिए, एकी हैं, एकेंजी और काइल वॉकर हैं। यहाँ मैंने डिब्राइना, महारेज, हालैंड को पिक किया और यहाँ से मैंने बिलिंग, हमारी ट्रियोरे और जेफरसन लर्मा को पिक किया है। अब जो इलेवंथ कॉल है वो मैंने आप पे छोड़ा है प्लेयर का, आपको सेफ जाना है, आप रॉड्री के साथ जाइए, हल्का सा रिस्क लेना है, आप जैक ग्रिलिश को भी पिक करके चल सकते हैं। बाकी आप लर्मा के प्लेस में अगर आपको लगता है एक आध गोल बमौत निकाल लेगी फॉरवर्ड में सोलंकी या औटारा में किसी एक के साथ जा सकते हैं। फिलहाल कैप्टनसी के सेफेस्ट ऑप्शन हालैंड ही रहेंगे। वाइस कैप्टन आप महारेज, डिब्राइना, जो भी आपको लग रहा है उसको वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम थी। मेरी अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से, तो मेरे Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।